The next issue is actually increase control over teachers and learners. So चूँकि हमारी पॉलिसीज़ जो हैं वो टॉप डाउन बनती हैं, नेशनल लेवल पे, फिर इंस्टीट्यूशनल लेवल पे, और फिर उसके बाद इदारों के अंदर ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे, और फिर आखिर में असातिज़ा और बच्चों पे उन सब का नफाज होता है। ये देखे बगैर कि उनका कॉन्टेक्स्ट क्या है, बच्चों के सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्या थी, उनकी हेरिडिटी पोटेंशियल्स क्या थे और उनके लर्निंग स्टाइल्स क्या थे, इन बातों को मद्देनज़र नहीं रखा जाता। और वो जो पीछे हम बात कर रहे हैं वन साइज़ फिट्स ऑल के तहत एक पॉलिसी जनरेट कर ली जाती है और फिर उसको नीचे नाफिज करना ही करना है। मसलन हमारे मुल्क में भी अगर कोई प्री स्कूल के लिए कोई पॉलिसी बनी है तो आप देखिए कि वो उन सैलाब ज़दगान इलाकों के लिए जो बहुत बैकवर्ड रिमोट एरियाज़ हैं वहाँ भी वही होगी, और लाहौर, कराची और फैसलाबाद जैसे तरक्की याफ्ता शहरों के लिए वो भी होगी। तो ऐसी सूरत में वो जो बच्चे जिनके पास सहूलियात हैं, फैसिलिटीज़ हैं, या उनके माँ बाप पढ़े लिखे हैं, उनकी और उन बच्चों की जिनके यहाँ इस तरह से कोई फैसिलिटीज़ या रिसोर्सेज नहीं हैं, उनकी सलाहियतों को बराबर से नापा जाएगा। इस वजह से चूँकि ये एक इंक्रीजिंगली अथॉरिटेरियन सिस्टम है, जो ये अथॉरिटी जो नेशनल लेवल से शुरू हुई थी एक छोटे से मासूम तीन साल के बच्चे पे बिलवास्ता या बिला वास्ता अप्लाई हो रही है। और फिर वो ये कहते हैं कि द अदरनेस और singularity of the child is grasped. आप उसको मेज़र करते हैं, आप जजमेंट करते हैं, आप कहते हैं हाँ जी ये बच्चा मीडियोकर है, ये इंटेलिजेंट है। अभी पिछले दिनों एक स्कूल में बात हुई तो दो बच्चों का कंपैरिजन उनकी टीचर कर रही थी और कह रही थी इस बच्चे से आप मैट्रिक में अच्छे नंबरों के लेने की उम्मीद मत रखें। बच्चा कितनी उम्र का है? चार साल का। How can she say that? वो इसलिए ये कह रही थी कि उसने शायद उस टेस्ट में दस में से छः नंबर लिए थे या चार नंबर लिए थे। देखिए ये बहुत जल्दी है, हो सकता है वो बच्चा बाद में जाके बहुत बड़े बड़े कारनामे करे, लेकिन क्या उसकी आज की परफॉर्मेंस पे आप उसके मुस्तकबिल को जान सकते हैं? तो हम क्या कर रहे हैं, हम उसको ग्रेस्प कर रहे हैं, उसकी इंडिविजुअलिटी को रेस्पेक्ट नहीं कर रहे। फिर चूंकि हम जैसे अर्ज कर रहे हैं पॉलिसी है, टॉप डाउन है, तो प्री डिटरमिन्ड लर्निंग आउटकम्स है। ये ये चीज़ें बच्चों को आनी चाहिए, जिसमें लिटरेसी भी है, मैथ भी है, कुछ साइंस के प्रिंसिपल्स भी हैं, कुछ सोशल साइंस भी है, उसको आधी दुनिया का नॉलेज भी पता होना चाहिए। एक्सीलेंट एंड बेस्ट प्रैक्टिसेस, इससे कम पे तो आप जा नहीं सकते। तो ये अपनी तरफ से उन्होंने बच्चों की नशोनुमा को बेहतर करने के उसूल वज़ा किए हैं। लेकिन जब हम इश्यूज़ की बात करते हैं और ग्राउंड रियलिटीज़ की बात करते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि हम नेचुरल सेटिंग में ऐसा नहीं कर सकते। बच्चे तरह तरह के हैं, तरह तरह के बैकग्राउंड से आए हैं। इस वक्त वो सारे एक तरह से परफॉर्म नहीं कर सकते। सो अब children are not allowed to be children any more. हम तो उनको बच्चा रहने का उनसे इख्तियार ही छीन बैठे हैं कि वो आज़ादी से खेलते, कूदते, अपनी खुशी मनाते, खुश होते, अपने आप को आज़ाद फील करते। अब इसमें वही बात आ जाती है कि वो जो बहुत ज़्यादा होमवर्क है उसके ऊपर भी काफ़ी रिसर्चेज हुई हैं कि बच्चों को होमवर्क क्यों दिया जाए। जब स्कूल के अंदर उनको एक्टिविटीज़ करवा ली जाती हैं, कॉन्सेप्ट बता लिए जाते हैं, तो आप उनको घर जाके थोड़ा आज़ाद रहने दें, खेलने दें। लेकिन चूंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है, उनको सीखना कम वक्त में है, तो इसलिए घर पे भी मज़ीद काम दे दिया जाता है। फिर इससे क्या है, अब बच्चे की ज़िंदगी में कोई खुशी बाकी नहीं रही। मैंने बहुत से मासूम बच्चों को होमवर्क से पहले रोते हुए देखा है कि भाई हम ये काम नहीं करेंगे, क्योंकि ये उनके हाथ बांधना है। आप उनको खेलने दें तभी भी तो वो सीख रहे हैं। आपका क्या ख्याल है बच्चे प्ले में नहीं सीखते? जब वो मट्टी से खेल रहे हैं, वो डो से खेल रहे हैं, वो छोटी छोटी चीज़ें बना रहे हैं, वो फूलों से पौधों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो नेचर के करीब हैं, वो भाग रहे हैं, वो रनिंग कर रहे हैं, उनकी बहुत सी नशोनुमा हो रही है, उनकी तबई नशोनुमा हो रही है, फिज़िकल डेवलपमेंट हो रही है उनकी, उनकी मेंटल डेवलपमेंट हो रही है, वो रेजिलियंस सीख रहे हैं, वो अपने आप को दुनिया के हालात का मुकाबला करने के लिए तैयार कर रहे हैं। लेकिन हम उन्हें चंद एकेडमिक वर्ड्स में और एकेडमिक टर्म्स में पाबंद करके उनकी हमेशा की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको ज़ाया कर रहे हैं। नतीजा ये होगा कि वो एक मुकम्मल एडल्ट नहीं बन सकते। मिसाल के तौर पे यहाँ वही कहा गया, you can make a silk purse out of a sew's ear. जितना मर्जी हम किसी स्टैंडर्ड्स को खूबसूरत बना लें, यहाँ पे आ, हमारे पास ये कि पाकिस्तान के अंदर भी हमने भी स्टैंडर्ड बनाए क्योंकि हम भी सिग्नेटरी हैं, जितनी भी मूवमेंट चल रही हैं दुनिया के अंदर, इसमें बुराई नहीं है, लेकिन हमें वो इश्यूज जो क्रिएट हो रहे हैं और जिनकी वजह से ये स्टैंडर्ड्स अपने असल मानी खो रहे हैं, हमें उनको अचीव करना है, उनको हासिल करना है, ताकि जो अच्छा है उसके नताइज भी अच्छे ही सामने आए।